Dabangg 3 की कहानी कैसे लीक हो गई? Dabangg 3 की कहानी आखिर क्या होने वाली है? और Sonakshi सिन्हा के फर्स्ट लुक ने कैसे मचा दिया कोहराम? नमस्कार दोस्तों, मैं गरिमा सिंह और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Bollygrad Studioz की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, Salman Khan ने अपनी film upcoming film much awaited film Dabangg three की शूटिंग इंदौर में शुरू कर दी है। इनफैक्ट फिल्म का गाना भी शूट हो चुका है, लेकिन इसी बीच फिल्म की कहानी हो गई है लीक। जी हाँ, तो हम आपको बताने वाले हैं कि फिल्म की कहानी क्या होने वाली है। जो ये फिल्म की कहानी होगी वो भूमाफियाओं पर आधारित होगी, साथ ही साथ राजनीतिक उठापटक के इर्द गिर्द भी घूमती नजर आएगी। वैसे आपको बता दें कि ये फिल्म नोएडा के एक पुलिस अफसर की होने वाली है, जिसका कुछ समय पहले बाहुबली पॉलिटिशियन के साथ एक विवाद हो गया था। इनफैक्ट कुछ समय पहले भूमाफिया को लेकर खबरें भी आई थी, बड़ी बड़ी खबरें, जो कि राजनीतिक कनेक्शन और गुंडों की मदद से जोर जबरदस्ती करके कैसे किसानों से उनकी ज़मीनें हड़प लिया करते थे और राजनीतिक कनेक्शन और जुड़ाव के चलते कोई भी उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाता था। तो Salman Khan Dabangg 3 के जरिए इन्हीं चीज़ों को पर्दे पर दिखाने वाले हैं और साथ ही साथ भूमाफियाओं से ज़बरदस्त टक्कर लेते दिखेंगे, यानी कि फिल्म में एक्शन का काफ़ी तगड़ा डोज लगने वाला है और किसानों को वो इंसाफ भी दिलाएंगे। दोस्तों, बस उनका यही अंदाज है जो लोगों को उनकी ओर आकर्षित करता है कि अगर पुलिस वाला हो तो हमारे दबंग खान जैसा, यानी कि Salman Khan जैसा होना चाहिए, जो अमीरों को सबक सिखा के किसानों को, गरीब लोगों की कैसे मदद कर देता है। वैसे आपको बता दें कि इस फिल्म को लेकर काफ़ी विवाद भी छिड़े हैं। जी हाँ, इसके सेट से एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें साधु संतों की वेशभूषा में कुछ लोग डांस करते हुए नजर आए थे, जिसको लेके नवयुवक हिंदू मित्र मंडल ने तो इनफैक्ट फिल्म की शूटिंग रोकने की भी मांग की थी। उन्होंने कहा कि इससे साधु संतों की छवि पर गलत असर पड़ेगा, हमारी भावनाओं को ये ठेस पहुंचाएगा। साथ ही साथ शिवलिंग का भी थोड़ा बहुत इसमें कंट्रोवर्सी देखने को मिली थी। वैसे Sonakshi सिन्हा का भी फर्स्ट लुक रिलीज हुआ है। जी हाँ, और दबंग और दबंग टू की तरह वो इसमें भी बेहद खूबसूरत नजर आ रही हैं। पिंक कलर की फ्लोरल साड़ी में वो बेहद ही खूबसूरत लग रही है। तो दोस्तों, आप फिल्म की कहानी को लेकर कितना एक्साइटेड हैं, अपना जवाब मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और मूवी से रिलेटेड अगर कोई भी अपडेट आती है तो हम उसे आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे जल्द से जल्द। तब तक के लिए आप देखते रहिए हमारा चैनल Bollygrad Studioz.